2024 में iit Patna में एडमिशन लेने के लिए आप सभी को कितनी रैंक चाहिए जेईई एडवांस में, इस वीडियो के अंदर डिटेल में बताऊंगा आप सबकी कैटेगरीज की, चाहे आप जनरल स्टूडेंट हैं, E W S, O B C, S C, S T, यहाँ पर सब पी डब्ल्यू डी के लिए भी बात करेंगे, फीमेल कैंडिडेट्स या फिर जेंडर न्यूट्रल, सबके लिए। और जितने भी ब्रांचेज और प्रोग्राम्स हैं जिनके अंदर जेईई के थ्रू एडमिशन होता है, चाहे यहाँ पर बीटेक के सभी ब्रांचेज हो गए, डुअल डिग्री अगर है तो, तो भी बताऊंगा, और बैचलर ऑफ साइंस है उसके लिए भी बताऊंगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आता है artificial intelligence and data science जो कि बीटेक में है, कोटा एआई यानी कि all India, seat type open यानी कि जनरल, और जो सबसे लास्ट में है उतनी ही रैंक आपको लानी है। अगर आप इतनी रैंक लेकर आते हो 2024 में तो आपका 100% एडमिशन हो जाएगा iit Patna में इस ब्रांच में। तो देख सकते हो आपकी कैटेगरी, और कोटा एआई इसलिए है क्योंकि एनआईटी होता तो एचएस या ओएस लिखा होता, होम स्टेट या अदर स्टेट, बट आईआईटीज़ में होम स्टेट कोटा नहीं होता, जो कि अच्छी चीज़ है। क्लोजिंग रैंक देखो, मतलब कि कट ऑफ 3300 के अराउंड है। नाउ आप यहाँ पर देख सकते हो फीमेल को 8000 के अराउंड है, जनरल फीमेल को, तो डबल से भी ज़्यादा डिफरेंस है E W S, E W S female. अब देखो कैटेगरीज को इतनी हाई रैंक क्यों चाहिए, बहुत डाउट आता है और मैं हर वीडियो में बताता हूँ। तो वो कैटेगरी रैंक कट ऑफ है, इसको इसके बारे में आगे बताऊंगा डिटेल में। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है बीटेक इन सीई, देख सकते हो, मतलब civil engineering, MTech geotechnical engineering, नई न्यू ब्रांच है, 14,000 पे भी आपका एडमिशन हो जाएगा। फीमेल को 22,000 जेई, जेईई एडवांस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स हैं उनको ये डाउट रहता है कि क्या, क्योंकि मैंने देखा है बहुत का डाउट आता है कि जेईई मेंस की क्या रैंक है आईआईटीज़ की। तो देखो first of all JEE mains नहीं, जेईई एडवांस एक्सेप्ट होता है आईआईटीज़ में। नेक्स्ट यहाँ पर एक और ब्रांच है, देख सकते हो 13,000, 21,000, E W S, O B C, O B C female, S C. यहाँ पर अब देख सकते हो नेक्स्ट ब्रांच जो है BTech C S, M tech C S, ये डुअल डिग्री है, BTech MTech computer science. So यहाँ पर ये ब्रांच भी काफ़ी सही है, 3300 के अराउंड इसके लिए चाहिए आपको, फीमेल 7500, मतलब बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इतने लो रैंक पे भी आपको आईआईटीज़ में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल रही है, मैं आपको बताऊंगा क्यों। वीएलएसआई भी आ चुका है, electronics and VLSI dual degree है, 6400 पे मिल रहा है आपको, फीमेल को 12,000 पे, E W S, O B C, O B C female, S C, S T. देखो उनके लिए फीमेल इसलिए नहीं है, आई थिंक उन्होंने अप्लाई नहीं किया है अभी। नेक्स्ट यहाँ पर देखो ट्रिपल ई ब्रांच है, ये भी डुअल डिग्री है, MTech in power and control. आप अच्छे से स्टॉप करके ब्रांच रीड कर सकते हो। 7000 फीमेल 14,000, डबल का भी डिफरेंस यहाँ देखने के लिए मिल रहा है। बाकी आप जिस भी ब्रांच या कैटेगरी का देखना चाहते हो अच्छे से स्टॉप करके देख लो। नेक्स्ट यहाँ पर mathematics and computing dual degree है, 4900, फीमेल 9800। देखो जितने भी कैटेगरीज हैं सारी कैटेगरी रैंक कट ऑफ है। सपोज ओबीसी है तो उसके अंदर सिर्फ ओबीसी ही कैंडिडेट्स ही काउंट हो रहे हैं, इसीलिए आपको आपके कैटेगरी का बेनिफिट मिल रहा है। जब आपको जेईई का स्कोर कार्ड मिलेगा ना रिजल्ट, तो उसके अंदर आपकी जनरल रैंक भी होगी जो कि बहुत ज़्यादा होगी, और आपकी ये कैटेगरी रैंक भी होगी, अगर आप कैटेगरी स्टूडेंट हो तो वो बहुत हाई होगी। तो ऑब्वियसली आप समझ जाओगे। नेक्स्ट यहाँ पर देखो मैकाट्रॉनिक्स है, डुअल डिग्री है 9600, ये एम एस मतलब यार एम टेक एम एस, मतलब बहुत सारी ब्रांचेज ऐड हुई हैं रिसेंट में। यहाँ पर देखो B tech plus M B A B है, एम बी ए देखो कहाँ से है, एन आई टी आई जो कि मुंबई में है, काफ़ी सही कॉलेज है, देख सकते हो 10,000 फीमेल 17,000, तो बहुत सारी ब्रांचेज ऐड हुई हैं रिसेंटली, जो कि काफ़ी सही चीज़ भी है, सीट भी इससे बढ़ती हैं। और IIT Patna one of the fastest growing IITs में से है, बहुत ज़्यादा सही है। Electronics and communication dual degree 5800, मतलब कि इस टॉप की ब्रांचेज यहाँ पर इतनी सारी हैं और उसमें भी डुअल डिग्री अलग-अलग, तो काफ़ी सही अपॉर्चुनिटी। और सबसे बड़ी बात, उनके लिए आपको इतनी हाई रैंक नहीं लानी है, अदरवाइज़ आप ऊपर की आई आई टीज़ देखोगे उसमें सी एस तो यार आई I T Bombay में 60, IIT दिल्ली में अंडर 100 आना है, इसमें ऐसा नहीं है। Chemical six eleven thousand, female eighteen thousand, तो एक अच्छी देखो इसमें देखो ई डब्ल्यू एस, इसमें सिर्फ देखो ई डब्ल्यू एस इसलिए आई है क्योंकि उसके अंदर सिर्फ ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स ही काउंट हो रहा है, ओ बी सी में भी सेम ओ बी सी कैंडिडेट्स, तो सब में यही है। देखो S C female, S T female. अब नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है C S T, thirteen thousand female nineteen thousand. इसकी देखो मैंने IIT Patna की पिछले 3 साल की डिटेल में ब्रांच वाइज प्लेसमेंट्स कर रखी हैं, जाकर देख लेना। उस टाइम इतनी ब्रांचेस भी नहीं थी, तो जो मेन जो पहले की ब्रांचेस हैं उनकी प्लेसमेंट्स आपको देखने के मिलेंगी। मतलब सी एस का तो यार टॉप आई आई टी जैसा प्लेसमेंट होता है यहाँ पर। सिविल के लिए देख सकते हो 13, देखो सी एस तो यार किसी भी IIT में बहुत सही है, इवन आप सी एस ब्रांच तो किसी भी कॉलेज में बहुत सही होता है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हो सी एस आई गया है, यहाँ पर अब आया है सी एस 2600 पे आपको सी एस मिल जाएगा, प्रॉपर सी एस, कोई डुअल डिग्री नहीं। फीमेल 5800, बट अगर आपको यहाँ पर सी एस नहीं मिलता थोड़े से रैंक से तो डुअल डिग्री की तरफ भी जा सकते हो, मतलब इतने कम रैंक पे भी आपको यहाँ पर सी एस मिल रहा है। इसका एवरेज पैकेज सी एस का अराउंड 40 लाख है, जो कि IIT दिल्ली बॉम्बे जितना ही है अप्रॉक्स, और एवरेज पैकेज इतना मैटर भी नहीं करता है। ट्रिपल ई ब्रांच की बात करें तो 6400 के अराउंड है, फीमेल 12000। तो यार देखो इससे ऊपर जितने भी आई आई टीज़ हैं मैंने कर दिया है कि कितने रैंक पे एडमिशन हो जाएगा, तो उनको जाकर देख लेना, रिसेंट अपलोड्स में मिल जाएंगी, क्योंकि ये सीरीज़ मैंने स्टार्ट कर दी है कुछ दिन पहले। बाकी नेक्स्ट जो ब्रांच है वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है। ये प्रॉपर बीटेक अब स्टार्ट हो चुका है, ऊपर डुअल डिग्री होते थे, मतलब पो-, पोस्ट ग्रेजुएशन तक 5 ईयर का प्रोग्राम था। अब यहाँ पर इसके बाद जितने I I Ts, N I Ts, triple I Ts हैं उन सब की मैं कर दूंगा, क्योंकि वीडियोज़ मैं डेली लेके आता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर इंजीनियरिंग फिजिक्स की बात करें 11,000, फीमेल 18,000, और ध्यान देना है ये राउंड 1 के लिए बता रहा हूँ मैं, और लास्ट राउंड की भी इतनी ही रहेगी, मतलब बहुत रेयर चांस होता है कि आपके ऊपर नीचे हो कट ऑफ। नेक्स्ट यहाँ पर मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग बीटेक 4500 पे मिल रहा है, फीमेल 8900। वही IIT दिल्ली में 500 400 के अंदर आना पड़ता है आपको मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग लेने के लिए, तो काफ़ी मतलब लो कंपटीशन है यहाँ पर, बट कॉलेज काफ़ी अच्छा है, बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पर देखो 10,000। अब मैं ये नहीं बोलूँगा कि यहाँ पर आ जाओ IIT दिल्ली को छोड़ के, ऑब्वियसली यार अब रैंकिंग्स मैंने कर रखी है। मैकेनिकल की देख लो और यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो जिस भी ब्रांच या कैटेगरी का देखना चाहते हो। नेक्स्ट यहाँ पर है मेटलर्जिकल एंड मटेरियल्स इंजीनियरिंग, इसकी 14,021। फीमेल को बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है, जो कि सही चीज़ भी है, फीमेल के लिए हर जगह मिलना चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो इतनी ही ब्रांचेस थी, सारी ब्रांचेस हमारी कंप्लीट हो गई। हालांकि बहुत सारी ब्रांचेस रिसेंटली इंक्रीज हुई हैं, जो कि सही सही चीज़ भी है। वीडियो पसंद आई या इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ, तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो इसीलिए। बाकी कुछ भी पूछना है बताना हो कमेंट्स में पूछो, या फिर इंस्टाग्राम पर भी मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। बाकी रैंक यही होने वाली है, परसेंटाइल डिफरेंस होता है, मार्क्स चेंज हो सकता है, बट रैंक यही होंगी, इस बात का ध्यान देना है। और ये एक्सपेक्टेड रैंक है तो एक्यूरेट तो बिल्कुल नहीं होंगी, फ्यूचर अनसर्टेन है। मिलते हैं कल की एक और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।